नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। एक बार की बात है, एक नाजुक चूजा जंगल में सेर के लिए निकला। वह देवदार के पेल के नीचे से जा रहा था तभी अच्छानक एक फल उसके सिर पर आगिरा। नाजुक चूजे ने समझा की हो नहो आस्मान गिर रहा है। भय गीत होकर वह दोड़ने लगा। उसने जंगल के राजा शेर को यह बताने का निर्नय किया और तेजी से दोड़ने लगा। उसे बेतहाशा भागते देखकर मुर्गी ने पूछा अरे ओ नाजुक चूजे कहा दोड़े जा रहे हो। हाफता हाफता नाजुक चूजा बोला आह आस्मान गिर रहा है भागो मैं शेर भाई को सूचित करने जा रहा हूं। मुर्गी भी नाजुक चूजे के साथ हो ली। मार्क में उनकी मुलाकात बत्तक से हुई। सारी बाते जानकर वह भी इनके साथ दोड़ने लगी। चलते चलते उन्हें लोमडी मिली। उसने पूछा अरे भाई तुम सब कहा जा रहे हो। उन तीनों ने कहा, हम लोग शेर को बताने जा रहे हैं कि आसमान गिर रहा है। लोमडी उन तीनों को शेर के पास ले गई। शेर सभी के साथ उस पेड़ के नीचे आया तभी फिर से देवदार का एक फल नाजुक चूजे पर गिरा और वह घबरा कर चिल लाया, आह। वह देखो, आसमान गिर रहा है। यह सुनकर सभी एक साथ हसने लगे।